देखो बेटा, हमारा आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन कैसे होता है, इसमें पाँच या छह टॉपिक है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो, उनमें से पहला टॉपिक है आयनिक बॉन्ड या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। तो आयनिक बॉन्ड कैसे बनता है बेटा हमारा? ये बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, it is formed, it is formed by complete transfer of electron, complete transfer of electron, transfer of electron between two atoms, between two atoms. बेटा किसी भी दो एटम के बीच में आपका इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, उससे जो हमारा बॉन्ड फॉर्मेशन होता है that is your ionic bond, that is your ionic bond. ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं लूँ, जैसे कि Na है हमारे पास, उसके पास है 281, और यहाँ पे बेटा इसके साथ अगर क्लोरीन का कॉम्बिनेशन करना चाहें तो यहाँ पर है बेटा 287। तो होगा क्या गाइस, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको ट्रांसफर करेगा, होगा क्या आपका NaCl का फॉर्मेशन होगा, Na यहाँ पे पॉजिटिव होगा, Cl यहाँ पे नेगेटिव होगा, ये एक आयनिक कंपाउंड बनेगा, प्लस यहाँ पे हीट का रिलीज होगा बेटा, हीट रिलीज होगी, इसको हम बोलेंगे lattice energy, this is your lattice energy. क्या बोलेंगे बेटा इसको? This is your lattice energy. Clear point? जो हीट रिलीज हुई है आयनिक बॉन्ड के फॉर्मेशन में, ये हमारे पास क्या बेटा, ये एक आयनिक कंपाउंड है, this is your एक आयनिक कंपाउंड। इस आयनिक कंपाउंड के फॉर्मेशन में जो हीट रिलीज हुई है that is known as lattice energy, that is known as lattice energy. अब इसमें क्वेश्चन क्या-क्या बनते हैं आयनिक बॉन्ड पे? देखिए पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि एक आयनिक जो हमारा बॉन्ड है या आयनिक कंपाउंड है वो स्टेबल रहे बेटा। स्टेबल होने के लिए हमारे पास क्या-क्या कंडीशन है? Condition for, condition for stability of ionic compound, condition for stability of ionic compound, stability of ionic compound. एक आयनिक कंपाउंड बेटा स्टेबल हो, उसके लिए हमें क्या कंडीशन फॉलो करनी है? पहली कंडीशन तो यही है बेटा, देखो अगर हमारे पास जो Na है, सोडियम आपके पास है, अगर सोडियम इजीली इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, ये वाला अगर सोडियम इजीली इलेक्ट्रॉन लूज कर दे और ये क्लोरीन इजीली इलेक्ट्रॉन गेन कर ले, तो आपके पास आयनिक कंपाउंड काफी स्टेबल बनेगा, इजीली फॉर्मेशन होगा। और किसी भी मेटल में से अगर हमें बेटा इलेक्ट्रॉन निकालना है, इलेक्ट्रॉन रिमूव करना है सोडियम में से, तो उसके लिए हमें एनर्जी रिक्वायर्ड होगी और उस एनर्जी का नाम होगा बेटा आयोनाइजेशन एनर्जी। तो सबसे पहले तो मुझे सोडियम से क्या निकालना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन। बेटा काइंडली माइक म्यूट कर लीजिए प्लीज, अपना अपना माइक म्यूट कर लो प्लीज, मुझे डिस्टर्बेंस आ रही है वहाँ से। हाँ जी, थैंक यू। तो सबसे पहला पॉइंट है बेटा, सोडियम इजीली अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, तो उसके लिए पहली कंडीशन क्या है, जो आपकी आयोनाइजेशन एनर्जी है that must be, that must be, या सिंपली कह सकते हो ionization energy must be very very low, very very low. Ionization energy बिल्कुल लो होनी चाहिए, ठीक है, इजीली इलेक्ट्रॉन लूज करें। सेकंड कंडीशन बेटा, जो हमारे पास क्लोरीन है ये इजीली इलेक्ट्रॉन गेन करे, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन गेन करेगा बहुत सारी हीट रिलीज होती है, उसको बोलते हैं हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। क्या बोलते हैं उसको, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कह सकते हैं, या उसी को बेटा हम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कह सकते हैं। तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या electron gain enthalpy, gain enthalpy ये क्या होनी चाहिए बेटा, हाई होनी चाहिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा हीट रिलीज होनी चाहिए, ठीक है। पहली कंडीशन क्या बेटा, आपकी जो आयोनाइजेशन एनर्जी है that must be very very low, ताकि इजीली सोडियम इलेक्ट्रॉन लूज कर दे। और क्लोरीन जैसे ही इलेक्ट्रॉन गेन करेगा बच्चे, वो काफी हीट रिलीज करता है, तो उसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, वो क्या होनी चाहिए बेटा, बहुत ही हाई होनी चाहिए, ठीक है। पहली कंडीशन ये होगी दोनों। थर्ड कंडीशन है बेटा, जो ये हीट रिलीज हुई है, ये वाली जो ये हीट रिलीज हुई है, ये हीट जो रिलीज हुई है ये बहुत ज्यादा रिलीज होनी चाहिए, सो that अगर हीट ज्यादा से ज्यादा रिलीज होगी तो उस कंपाउंड की अपनी एनर्जी कम हो जाएगी, और अपनी एनर्जी कम होगी तो क्या हो जाएगा, ज्यादा स्टेबल। क्योंकि केमिस्ट्री की टर्म में हम क्या कहते हैं, मिनिमम एनर्जी मैक्सिमम स्टेबिलिटी। तो थर्ड कंडीशन क्या बेटा, जो हमारे पास लैटिस एनर्जी है, लैटिस एनर्जी है, या उसको हम कह सकते हैं लैटिस एंथैल्पी है, लैटिस एंथैल्पी है, that must be, that must be must be very very high, very very high. ये बेटा आपकी बहुत हाई होनी चाहिए। क्लियर है बेटा पॉइंट? ये तीनों कंडीशन क्लियर है। पहली कंडीशन क्या है? आयोनाइजेशन एनर्जी लो होनी चाहिए। सेकंड कंडीशन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी काफी हाई होनी चाहिए। थर्ड कंडीशन लैटिस एनर्जी भी क्या होनी चाहिए? Very very high. सपोज कीजिए इसके ऊपर एक एमसीक्यू क्वेश्चन आपको मैं दे रहा हूं, कुछ क्वेश्चन इस टाइप से आ जाए कि which of following compound, which of following compounds, following compounds, compounds have maximum stability, maximum stability. ये कौन से कंपाउंड की स्टेबिलिटी मैक्सिमम होगी आपको ये दे दें। मान लीजिए आपके पास कंपाउंड है, पहला कंपाउंड है ए बी, सेकंड है बी सी, थर्ड है सी डी और डी ऑप्शन कुछ भी दे दें आपको डी ई। मान लीजिए कोई भी चार कंपाउंड आपको दिए हो सकते हैं। हो सकता है ये हो lithium chloride, potassium sodium chloride, potassium chloride, rubidium chloride. कुछ इस टाइप से कुछ भी नेमिंग हो सकती है आपकी। और उसकी आपको क्या दे देंगे वो, they will give you lattice energy. आपको साथ में मेंशन है उनकी, आपको दे दी लैटिस एनर्जी। यहाँ पे गिवन है बाई चांस आपको लैटिस एनर्जी, ये बेटा आपको गिवन है, ठीक है। ये मैं एक हाइपोथेटिकल वैल्यूज ले रहा हूं। मान लीजिए पहली वैल्यू हमारे पास है 30.6 किलो जूल पर मोल, राइट, ये वैल्यू है। नेक्स्ट हमारे पास है 40.6 किलो जूल पर मोल। नेक्स्ट वैल्यू आपके पास दी बेटा 50.6 kilo joule per mole. I am taking the hypothetical value, these are not the exact values, minus sixty point seven kilo joule per moles. मान लीजिए वैल्यूज आपको दिया गया है और आपको बोल दे बताइए कौन सा ज्यादा स्टेबल होने वाला है। तो जस्ट आपको नोटिस क्या करना है कि किसमें ज्यादा मैक्सिमम हीट रिलीज हुई है। तो मैक्सिमम हीट किसमें रिलीज हुई है? ऑप्शन डी में। आप बोलेंगे सर ऑप्शन डी में मैक्सिमम हीट का रिलीज है, तो इस वजह से इसकी लैटिस एनर्जी हाई है। क्या ज्यादा है इसकी? लैटिस एनर्जी। थर्ड वाला पॉइंट है लैटिस एनर्जी। इसकी लैटिस एनर्जी बहुत ज्यादा हाई लैटिस एंथैल्पी है और लैटिस एनर्जी हाई होने की वजह से ये क्या होगा बेटा? स्टेबल होगा। क्या होगा बच्चे? स्टेबल। या फिर आपको कह सकते हैं which of following, which of following, which of following is, is correct condition, correct condition, condition for an ionic compound, for an ionic compound, ionic compound to be stable, to be स्टेबल, ठीक है। फिर कौन सी कंडीशन आयनिक कंपाउंड को स्टेबल होने के लिए मेंशन है? आपको पहली कंडीशन बोल दी, ionization energy must be high, must be high, पहली कंडीशन दे दी। बी कंडीशन दे दी, electron affinity must be low, must be low. C condition दे दी, electron affinity must be high, कि आपकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हाई हो। डी ऑप्शन दे दिया कि नन ऑफ दीज। तो कौन से कंडीशन पे टिक करने वाले हैं आयनिक कंपाउंड की करेक्ट स्टेबिलिटी के लिए? आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होनी चाहिए बेटा? लो होनी चाहिए। आयन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होनी चाहिए? हाई होनी चाहिए। तो ये, ये वाली कंडीशन वैलिड नहीं है, ये वाली कंडीशन वैलिड नहीं है, तो कौन सी कंडीशन वैलिड है यहाँ पे? C. This will be the correct answer कि यहाँ पे आयनिक कंपाउंड स्टेबल रहेगा अगर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होगी? हाई होगी। तो ये तो थी कंडीशन किसके लिए, एक आयनिक कंपाउंड स्टेबल होगा या नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट, अब आपके पास क्या बेटा कि कुछ आयनिक कंपाउंड, जैसे सपोज कीजिए मेरे पास है लिथियम क्लोराइड, ये भी आयनिक है, सोडियम क्लोराइड ये भी आयनिक है, पोटेशियम क्लोराइड ये भी आयनिक है, rubidium chloride this is also ionic in nature. अब क्वेश्चन ये पूछ लेते हैं भाई इनमें से सबसे ज्यादा आयनिक कौन सा है या इनमें से किसमें कोवेलेंट करेक्टर हो सकता है। तो ऐसा क्वेश्चन अगर पूछ लें कि भाई आयनिक करेक्टर है, कम है, ज्यादा है, या आयनिक कंपाउंड दिया वहां पे कोवेलेंट पूछ लें, तो आपको क्वेश्चन कुछ इस टाइप से आ सकता है, covalent character, covalent character in an ionic compound, in an ionic compound, ionic compound. एक आयनिक कंपाउंड कोवेलेंट कैरेक्टर कितना ज्यादा वहां पे हो सकता है, कम ज्यादा क्या आपका हो सकता है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये, ये इनऑर्गेनिक में भी यूज होगा ये पॉइंट। यहाँ पे एक रूल आता है बेटा, Fajans rule, Fajans rule, Fajans rule. तो फैजान्स रूल क्या कहता है बेटा कि मान लीजिए मेरे पास ए बी एक आयनिक कंपाउंड है, ए बी ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, ये आपके पास बच्चे एक आयोनिक कंपाउंड है, this is a ionic compound. कुछ भी हो सकता है, NaCl, KCl, caesium chloride, rubidium chloride, बेटा कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब मैंने इसको वैसे एग्जांपल ले लिया। अब एक्चुअली अनायन क्या होता है, this anion, anion is basically an electron cloud. ये एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड कंसीडर किया जाता है, एन इलेक्ट्रॉन क्लाउड।
अब जैसे मैंने लिखा यहाँ पे बी, ये इलेक्ट्रॉन का क्लाउड है कैसे ऐसे, लाइक that, मैंने इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर लिया। B is an electron cloud. और यहाँ पे आपके पास क्या आया बेटा, यहाँ पे कोई भी कटायन आया, ए पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है। अब कटायन की टेंडेंसी क्या है, इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड को वापस अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की, क्योंकि देखो ये प्योरली पॉजिटिव है, बी नेगेटिव प्योरली नेगेटिव है, तो ये आयनिक है। लेकिन अगर ये ए पॉजिटिव इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा ऐसे, पहले मान लीजिए ऐसे है, थोड़ा सा ये डिस्टोरेट हो जाएगा या उसको बोलते हैं पोलराइज्ड हो जाएगा, ये कुछ ऐसे बन जाएगा ए पॉजिटिव, ये बी नेगेटिव थोड़ा सा बेटा इस स्टेप से इसकी तरफ डिस्टोरेट हो जाएगा, लाइक that, ये बी नेगेटिव थोड़ा सा इसकी तरफ डिस्टोरेट हो जाएगा। तो इसको डिस्टोरेट हो गया, इसको बोलते हैं पोलराइज्ड हो गया, पोलराइज्ड एनायन, ये एक पोलराइज्ड अनायन है। और जितनी ज्यादा ये पोलराइज्ड इजीली होगा तो वहां पे कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। क्या बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा बेटा? कोवेलेंट कैरेक्टर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। और कटायन की ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की जो पावर है, इसको बोलते हैं बेटा polarising power, polarising, polarising power, this is your polarising power. क्या बोलते हैं बेटा इसको? पोलराइजिंग पावर। अनायन से इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की इस पावर को हम बोलते हैं पोलराइजिंग पावर। तो कटायन की पोलराइजिंग पावर जितनी ज्यादा होगी, जितना क्विकली इसको अट्रैक्ट करेगा इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ, उतना ही ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर बेटा हमारा जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और उसके लिए कंडीशन क्या है? कटायन का साइज होना चाहिए बेटा छोटा, cation must be, must be smaller in size, smaller in size. आपका कटायन बेटा जितना छोटा होगा उतना ही उसकी न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा, वो क्विकली अनायन के इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो कटायन का साइज क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए। और अनायन क्या होना चाहिए, लार्जर, ताकि वो इजीली इलेक्ट्रॉन दे पाए। Anion must be, must be larger in size, larger in size. अगर ये दो कंडीशन फुलफिल हो रही हैं, कटायन साइज वाइज छोटा होना चाहिए, अनायन बड़ा होना चाहिए, तो उसमें क्या हो जाएगा, molecule will be covalent, molecule will be, will be covalent.
Molecule will be covalent, molecule will be covalent in nature. तो आपका मॉलिक्यूल कोवेलेंट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फेजान्स रूल में आपने क्या पॉइंट याद रखना बेटा? फेजान्स रूल के अकॉर्डिंग अगर आपके कटायन का साइज छोटा है और अनायन का साइज क्या है, बड़ा है, तो मॉलिक्यूल क्या होगा बेटा आपका, कोवेलेंट। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन लेते हैं, which of following, which of following, which of following have maximum covalent character, have maximum covalent character. किसका कोवेलेंट कैरेक्टर मैक्सिमम है हमें ये बताना है। एग्जाम्पल लिया मैंने, लिथियम क्लोराइड, बी ऑप्शन है सोडियम क्लोराइड, सी ऑप्शन है पोटेशियम क्लोराइड, डी ऑप्शन ले लिया मैंने रूबिडियम क्लोराइड। ये चार ऑप्शन है। आपसे पूछ लिया किसमें कोवेलेंट कैरेक्टर मैक्सिमम होने वाला है। तो बेटा अगर ध्यान से देखें यहाँ पे आप, क्लोराइड आयन सब में सेम है, क्लोराइड आयन सेम है, देखिए ध्यान से, क्लोराइड आयन आपके पास सेम है। अब यहाँ पे देखते हैं हम अनायन को, सॉरी कटायन को, lithium positive, sodium positive, potassium, rubidium. तो बेटा यहाँ पे सबसे छोटा साइज किसका है कटायन का? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, इन सब में सबसे छोटा साइज किसका होने वाला बेटा? किसका?
लिथियम।
लिथियम का सबसे साइज छोटा है। तो लिथियम का साइज अगर स्मॉल होगा, ये इजीली पोलराइज कर लेगा क्लोरीन को, तो यहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टर क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। यहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टर क्या आ जाएगा बच्चे? मैक्सिमम आ जाएगा। और रूबिडियम, इसका साइज सबसे बड़ा है, ये इजीली पोलराइज कर नहीं पाएगा, तो ये किसकी नेचर क्या हो जाएगी? This will be ionic. तो इनमें अगर बात करूं लिथियम क्लोराइड में, सोडियम क्लोराइड में, पोटेशियम में, तो मैक्सिमम कोवेलेंट कैरेक्टर होने वाला किसका होगा? A option. Clear है बच्चे पॉइंट ये? क्योंकि इसमें कटायन का साइज सबसे छोटा किसका? लिथियम का छोटा साइज है बेटा। न्यूक्लियर चार्ज बहुत हाई रहेगा, वो स्ट्रोंगली क्लोराइड आयन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? कोवेलेंट कैरेक्टर में। एक और क्वेश्चन देता हूं इस पे, देखिए किस टाइप से आ सकता है। Which of following have, which of following is the most ionic in nature, is the most ionic in nature. इनमें से कहता कौन सा मोस्ट आयोनिक होगा नेचर वाइज?
जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने ले लिया आपका यहाँ पे आ, sodium fluoride, B option sodium chloride, B option, C option है सोडियम ब्रोमाइड और एक आपके पास है सोडियम आयोडाइड, सोडियम आयोडाइड। बेटा ये ऑप्शन आपके पास है। तो इनमें देखो को-, कौन सा कटायन देखिए सेम है, Na positive, Na positive, Na positive, Na positive. Cation बेटा यहाँ पे क्या बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो अलग-अलग क्या है, anion, F negative, chloride ion, bromide ion, iodide ion. Cation यहाँ पे क्या सेम है, अलग-अलग क्या है, अनायन है बेटा। तो आप इसको देख के बता सकते हैं कौन सा ज्यादा आयनिक होने वाला है या कौन सा कोवलेंट होने वाला है। अनायन का साइज कोवलेंट होने के लिए अनायन का साइज क्या होना चाहिए बेटा, क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए।
बड़ा होना बड़ा होना
वेरी गुड। तो सबसे बड़ा साइज किसका है यहाँ पे अनायन का,
आयोडीन।
आयोडीन, क्योंकि down the group size increase होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो ये तो हो गया कोवलेंट कैरेक्टर, क्योंकि यहाँ पे अनायन का साइज सबसे बड़ा है, ये इजीली पोलराइज्ड हो जाएगा तो कोवलेंट कैरेक्टर में शिफ्ट हो जाएगा। फ्लोराइड ये सो-, सबसे छोटा साइज है अनायन का, तो ये किसकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा, it will be toward ionic character की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। ऊपर पूछा गया मोस्ट आयनिक, तो आप इसका एक्सप्लेन कर देंगे ए। मैनी टाइम इस क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर देता है एग्जामिनर, वो पूछ लेता है which of following have maximum lattice energy. यहाँ पे आयनिक नेचर की बजाय क्या बोल देता है, which of following have maximum lattice energy, किसकी लैटिस एनर्जी मैक्सिमम होने वाली है। तो बेटा लैटिस एनर्जी किसकी ज्यादा होगी, जिसमें आयनिक कैरेक्टर ज्यादा है, ऑब्वियस सी बात है। लैटिस एनर्जी क्या होती है, जब एक वन मोल आयनिक कंपाउंड बनता है, वन मोल आयनिक कंपाउंड बनता है, वन मोल आयनिक कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है, उसमें जो हीट रिलीज होती है उसको हम बोलते हैं लैटिस एनर्जी। या फिर इसका ऑपोजिट, एक मोल आयनिक कंपाउंड को अगर मुझे तोड़ना है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल में, Na में और Cl में दोबारा तोड़ना पड़े, उसमें हमें कितनी हीट देनी पड़ेगी बेटा, दोनों को ही बोलते हैं हम लैटिस एनर्जी। अब जितनी ज्यादा हीट रिलीज होगी उतना ही ज्यादा क्या होगा, it will be more ionic. अब इसमें पूछा जाए अगर इस क्वेश्चन में which of following have maximum lattice energy, आपसे ये पूछ ले तो मैक्सिमम लैटिस एनर्जी किसकी आने वाली है बेटा, किसकी होगी मैक्सिमम लैटिस एनर्जी, जो NaF, क्योंकि ज्यादा आयनिक है।
N F.
मिनिमम लैटिस एनर्जी किसकी होगी, NaI की।
N I.
Clear है बेटा पॉइंट ये? तो यहां से आपको लैटिस एनर्जी भी वो पूछ सकते हैं, ठीक है। माइक म्यूट कर लिया करो बेटा, साथ साथ माइक म्यूट कर लिया करो, डिस्टर्बेंस आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी पे क्या बन सकता है, which of following, which of following, following is the most most ionic compound, ionic compound. भाई इनमें से कौन सा आयनिक कंपाउंड ज्यादा होगा, मैक्सिमम आयनिक कैरेक्टर शो करेगा। आपके पास क्वेश्चन है N A C L, B option है बेटा M G C L two, C option है A L C L three, D option है बेटा आपके पास S I C L four, silicon tetrachloride. ये आपके ऑप्शन है और आपसे पूछ लिया गया, बताइए कौन सा इनमें से बेटा ज्यादा से ज्यादा आयनिक नेचर कैरी करने वाला है। तो आप बोलेंगे देखिए सर अनायन सेम है, अनायन सेम आपके पास सिमिलर अनायन है। अब कटायन यहाँ पे क्या क्या बेटा देखो, Na पॉजिटिव है, Mg2 पॉजिटिव है, Al3 पॉजिटिव है और Si4 पॉजिटिव है। ये आपके पास बेटा एनायन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे इसके पास इलेक्ट्रॉन है टू एट, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन टू एट, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन टू एट और यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन टू एट। क्या ये पॉइंट क्लियर है बेटा? यहाँ पे देखेंगे तो सभी पे एट टेन टेन इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है बच्चे इलेवन, एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना ट्वेल्व, टू इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। एल्यूमिनियम का थर्टीन, थ्री इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। सिलिकॉन का फोर्टीन, फोर इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो यहाँ पे टेन टेन इलेक्ट्रॉन है। तो बेटा याद रखना आइसो इलेक्ट्रॉनिक कटायन, इनको बोलेंगे आइसो इलेक्ट्रॉनिक कैटायन। जिन कटायन के पास सेम इलेक्ट्रॉन हो उस केस में जितना ग्रेटर चार्ज होता है बेटा, चार्ज जितना ज्यादा होगा साइज उतना ही आपका स्मॉलर रहेगा। चार्ज जितना ग्रेटर होगा बेटा उतना ही हमारे पास क्या होगा, साइज छोटा हो जाएगा। अब इन सब में सबसे छोटा साइज किसका है, सबसे छोटा साइज किसका आने वाला बेटा, चार्ज सबसे
Silicon sir.
S I four positive.
silicon का। सिलिकॉन का साइज सबसे छोटा है तो इसका नेचर क्या होगा, सबसे ज्यादा कोवलेंट, और मोस्ट आयनिक कौन हो जाएगा,
NaCl.
NaCl।
NaC.
क्लियर है पॉइंट ये बेटा, इज दैट ओके?
Yes sir.
ठीक है। कुछ बच्चे स्टेप से भी गैस कर लेते हैं, जैसे sodium, magnesium, aluminium, silicon, left to right जाते हैं तो साइज क्या होता है, डिक्रीज होता है। कुछ स्टेप से भी अजम्पशन लगा देते हैं, बट बहुत बार ये करेक्ट आपकी स्टेटमेंट नहीं रहती है। तो ज्यादातर आप चार्ज से ही देखिए, चार्ज आपके पास अगर आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, चार्ज जितना ग्रेटर होगा साइज बेटा क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। क्लियर है बेटा पॉइंट ये? तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि एक आयनिक कंपाउंड क्या है, उसके स्टेबल होने के लिए कि भी आयनिक कंपाउंड स्टेबल रहे क्या क्या फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा कि भी जो आयनिक कंपाउंड है उनमें भी एक वेरिएशन है, कोई ज्यादा आयनिक है, कोई कम आयनिक है, और जो कम आयनिक है उसको हम कोवलेंट करेक्टर की तरफ कंसीडर कर लेते हैं, भाई ये कोवलेंट की तरफ जा रहा है, तो कोवेलेंट कौन सा ज्यादा होगा कौन सा कम होगा वो भी हमने डिस्कस कर लिया। तो इसके बाद हमारे पास पॉइंट क्या आता है बेटा, यहाँ तक सबको क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक? हाँ बेटा क्लियर है यहाँ तक?
Yes sir.
Okay, अभी क्वेश्चन ये आता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है ये, अ, नीट जैसे एग्जाम्स में भी आता है, जेई में भी पूछा गया है कि अगर आप आयनिक कंपाउंड को डिसोल्व करते हैं, हमें पता वो इजीली वाटर में सोल्यूबल हो जाता है, आयनिक कंपाउंड वाटर सोल्यूबल होते हैं नेचर वाइज, तो सोल्यूबिलिटी के लिए भी कुछ कंडीशंस होती हैं कि कोई भी आयनिक कंपाउंड इजीली वाटर के अंदर डिसोल्व हो जाए, उसके लिए क्या-क्या कंडीशन वैलिड रहेगी। तो हमारे पास है solubility, solubility of ionic compound, solubility of ionic compound, ठीक है, ये तो हमें पता ही है वाटर सोल्यूबल है, क्योंकि वो वाटर भी हमारा पोलर होता है नेचर वाइज और आयनिक कंपाउंड भी पोलर, तो सेम नेचर है आयनिक कंपाउंड की, जैसे NaCl है, KCl है, इसकी नेचर कैसी है, पोलर नेचर है, पोलर मीन्स पॉजिटिव नेगेटिव। हमारे पास वाटर जो होता है ये भी नेचर वाइज कैसा होता है, पोलैरिटी होती है, ये भी पोलर होता है, तो पोलर में पोलर इजीली डिजोल्व होंगे। एक रीजन और होता है कई बार फिजिक्स में जो मेंशन किया जाता है, वाटर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बेटा बहुत हाई होता है। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो होता है सभी को पता होगा शायद, क्या होता है वाटर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, अप्रोक्सीमेटली 81 के करीब, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली 81 के करीब होता है वाटर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, तो वो इजीली ब्रेक कर देता है आयनिक कंपाउंड को कटायन और अनायन में, ठीक है बच्चे। बेटा माइक म्यूट कर लो आरजू। तो हमारे पास ये हो गया। अब यह कंडीशन की बात कर रहे हैं हम, कंडीशन क्या होगी, ये तो जनरल एक हमारा टर्म है कि भी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाटर का हाई है, वाटर पोलर नेचर का होता है। एग्जैक्ट इसकी क्या रीजन होता है वो देखिए। सबसे पहले होगा क्या, अब ये NaCl break होगा Na positive ion में प्लस क्लोराइड आयन में। सबसे पहला काम ये होगा, कोई भी आयनिक कंपाउंड है, NaCl, KCl, A, A B C D, कुछ भी कोई भी है। अब जब इसको हमने एक वन मोल आयनिक कंपाउंड को, वन मोल आयनिक कंपाउंड को इसके आयंस में ब्रेक करना है, कटायन और अनायन में, कटायन और एनायन में, इनमें अगर ब्रेक करना है इसको, तो इसमें कुछ हीट देनी पड़ेगी। और इस हीट का क्या नाम होगा बेटा, अभी थोड़ी देर पहले बताया था, क्या नाम होगा उसका, लेटिस एनर्जी। देखो लेटिस एनर्जी की दो स्टेटमेंट मैं पहले बता चुका हूं। जब किसी का वन मोल आयनिक कंपाउंड का बनता है, वन मोल, उसमें हीट क्या रिलीज हुई, उसमें हीट क्या रिलीज हुई, देखिए ऊपर बताया था मैंने, जब वन मोल आयनिक कंपाउंड का बनता है जो हीट रिलीज हुई दैट इज लैटिस एनर्जी। या फिर उसी वन मोल आयनिक कंपाउंड को अपने कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल में ब्रेक करना है, अपने कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल में ब्रेक करना है, तो वही हीट हमें इसको देनी पड़ेगी। That is also known as lattice energy और लैटिस एंथैल्पी। तो सबसे पहला काम क्या किया गाइस, हमने NaCl को ब्रेक किया Na positive और Cl negative ion में, ठीक है, कर दिया। इसके लिए कुछ हीट रिक्वायर्ड है, उसको बोला लैटिस एनर्जी। यहाँ पे लैटिस एनर्जी किसकी टर्म में है, हीट रिक्वायर्ड की टर्म में है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो एंथैल्पी ऑफ लैटिस है, यहाँ पर जो एंथैल्पी ऑफ लैटिस है वो किसमें है, that is in positive. Means यहाँ पे एक टाइप से ये कह सकते हो एंडोथर्मिक प्रोसेस आपका यहाँ पे एंडोथर्मिक प्रोसेस यहाँ पे हो रहा है बेटा, दिस इज योर एंडोथर्मिक। अब ये आयन डिसोल्व होने के बाद, ये आयन डिसोल्व हो गई इजीली। अब ये डिसोल्व होने के बाद, ये डिसोल्व कर दिए मैंने Na positive Cl negative ion. अब ये दोबारा से रिकम्बाइन भी तो कर सकते हैं बेटा, Na positive है, यहाँ पे Cl negative ion है, दोबारा से आके क्या कर सकते हैं, रिकम्बाइन कर सकते हैं। बट अब क्या करेगा इसको, इसके अराउंड वाटर मॉलिक्यूल एक एनवेल्प तैयार कर लेंगे। जैसे पॉजिटिव है तो ऑक्सीजन का ओ नेगेटिव ऐसे इसके साथ आके कंबाइन हो जाएगा, ऐसे ऐसे आके कंबाइन हो जाएगा, ठीक है, ऐसे आकर कंबाइन हो जाएगा, लाइक that, लाइक दैट, ऐसे आकर कंबाइन हो गया, ठीक है। और क्लोराइड आयन है, इसकी तरफ वाटर के एच पॉजिटिव आयन आके ऐसे कंबाइन हो जाएँगे। तो इन शॉर्ट वाटर इसके साथ कंबाइन करेगा, इसके अराउंड एक एनवेल्प तैयार कर लेगा, लेयर तैयार कर लेगा इस टाइप से, लाइक that. और वाटर आयंस को क्या कर देगा बेटा, हाइड्रेट। क्या कर देगा आयंस को, हाइड्रेट, और इसको बोलेंगे एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन। और इसमें हीट आपकी यहाँ पे रिलीज होगी। हीट यहाँ पे क्या होगी, रिलीज। मीन्स यहाँ पे प्रोसेस कैसा रहेगा, एक्सोथर्मिक। प्रोसेस कैसा रहेगा, एक्सोथर्मिक। तो दो पॉइंट समझ आए, यहाँ पे दो टाइप की हीट इन्वॉल्व हुई है जब एक आयनिक कंपाउंड डिसोल्व हो रहा है बेटा। पहला पॉइंट क्या है भाई, जब NaCl को हम डिसोल्व कर रहे हैं, कटायन अनायन बन रहे हैं, वहां पे हीट रिक्वायर्ड है, that is your lattice energy, वो रिक्वायर्ड है तो पॉजिटिव में होगी। जब वो आयन की फॉर्म में ब्रेक हो जाएँगे, वाटर उनको हाइड्रेट करेगा, उनके अराउंड कंबाइन कर जाएगा, सो that वो रिकम्बाइन ना कर पाए, प्रेसिपिटेट ना बन पाए दोबारा, उसको बोलेंगे एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन। और हम चाहते हैं गाइस कि हम क्या चाहते हैं कि वो अलग-अलग ही रहें, दूर दूर रहें, दोबारा रिकम्बाइन ना करें, तभी तो सोल्यूबल रहेंगे ना। उसके लिए हम चाहते हैं कि जो नेट हीट है वो एक्सोथर्मिक रहे, दूर दूर रहे, हीट ज्यादा रहे। तो अगर नेट हीट हम चाहते हैं एक्सोथर्मिक रहे, तो इसका मतलब आपके पास नोट करने वाला पॉइंट क्या है, इसका मतलब क्या हुआ बेटा, एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन वो क्या होनी चाहिए, ज्यादा, किसके कंपेरेटिवली, enthalpy of lattice, क्योंकि एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन में क्या है, हीट रिलीज्ड है, एक्सो है, और एंथैल्पी ऑफ लैटिस में क्या हीट रिक्वायर्ड है। हम चाहते हैं नेट हीट क्या रहे, नेट हीट एक्सोथर्मिक नेचर रहे, तो इसका मतलब हाइड्रेशन एंथैल्पी लैटिस एंथैल्पी से क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। यही मेन कंडीशन है एक आयनिक कंपाउंड की सोल्यूबिलिटी के लिए। मैं इसको डायरेक्ट भी बता सकता था, बट थोड़ा सा मैंने आपको समझा दिया कि भाई कैसे होने वाली है। तो आपके पास क्वेश्चन ये बनेगा यहां से, for, for dissolution of ionic compound, for dissolution of ionic compound, ionic compound into water, into water, which of following, which of following, following is correct? कौन सा इनमें से एक करेक्ट ऑप्शन है ताकि डिसोल्यूशन इजीली हो। पहला, enthalpy of hydration must be equal to enthalpy of lattice, पहली कंडीशन ये होगी। Second condition, enthalpy of hydration must be less than enthalpy of lattice. C option, enthalpy of hydration must be greater than enthalpy of lattice. D, none of these, B इनमें से कोई भी नहीं। तो आपका कौन सा करेक्ट ऑप्शन आने वाला बेटा, कौन सा करेक्ट ऑप्शन रहेगा गाइज? एक आयनिक कंपाउंड का डिसोल्यूशन ताकि वाटर में, C option, enthalpy of hydration must be greater than किससे, एंथैल्पी ऑफ लैटिस।
C option.
तो ये कंडीशन आपने याद रखनी, क्यों ऐसा होता है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। बाकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है आयनिक कंपाउंड की, वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, सबको पता है कि आयनिक कंपाउंड सॉलिड फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन नहीं देते हैं, ठीक है, क्यों नहीं देते, कोई फ्री इलेक्ट्रॉन या फ्री आयंस वगैरह नहीं होते, तो वो हमें अच्छे से पता है पहले से। तो पहले हमने पढ़ा आयनिक कंपाउंड क्या है, उसके बाद भाई आयनिक कंपाउंड स्टेबल रहे, आयनिक कंपाउंड क्या रहे, स्टेबल रहे, उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। आयोनाइजेशन एंथैल्पी लो, ताकि इजीली इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे metal, electron affinity high, lattice enthalpy वो भी हाई, ठीक है गाइस। उसके बाद हमने पढ़ा कि आयनिक कैरेक्टर कम या ज्यादा होगा, वो किसके बेस पे एक्सप्लेन किया हमने, on the basis of Fajans rule, on the basis of Fajans rule. तो यहाँ तक सबको क्लियर है बेटा, कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? ठीक है, हाँ जी गाइस, बेटा क्लियर है पॉइंट ये, यस और no?
Yes sir.
Okay great great great. बोला करो भाई देवियों थोड़ा सा, ताकि मेरा भी मन लगा रहे। तो हमारे पास देखो बेटा ये हो गया। अब हमारे पास एक कंडीशन आती है polar and non polar molecule, polar and non polar molecule, polar and non polar molecule. तो पहली बात तो अगर जनरली बात करें बेटा, पोलर का मतलब होता है positive negative poles, non polar का मतलब होता है जैसे हमारे पास है कोई भी इस टाइप से है एच सी एल, ये पोलर है, positive negative, this is polar in nature. फिर मैं बात करूं C L two, B R two, ठीक है, इस टाइप से बात करूं तो ये क्या है, नॉन पोलर। तो सबसे पहले जो बेसिक डेफिनेशन बनी थी ना बेटा, basic definition polar non polar की ये थी भी दो कंबाइनिंग एलिमेंट के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होना चाहिए। दो कंबाइनिंग एलिमेंट के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होना चाहिए। जैसे कि हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपको पता है अप्रोक्सीमेटली 2.1 होती है। क्लोरीन की बात करूं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3.5 के करीब होती है। अब इन दोनों में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है तो इसको बोल दिया उन्होंने that is a polar molecule, HCl is a polar. But chlorine chlorine दोनों सेम मॉलिक्यूल है, क्लोरीन क्लोरीन दोनों सेम एटम है, तो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। ब्रोमीन ब्रोमीन की बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, तो इनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं है, तो इसलिए इनको क्या बोलेंगे, नॉन पोलर। बट बाद में जैसे कुछ मॉलिक्यूल ऐसे आए जैसे CO2, CO2 ये आ गया, BeCl2, BeCl2, उन्होंने बोला कि कार्बन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में काफी डिफरेंस है, बेरिलियम और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में काफी डिफरेंस है, उसके बावजूद this are, these are non polar, these are non polar, भाई उसके बावजूद भी ये नॉन पोलर है। तो फिर उन्होंने एक न्यू टर्म इंट्रोड्यूस की यहाँ पे, that is dipole moment, that is dipole moment, dipole moment यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। उन्होंने बोला भाई देखिए जिनका डायपोल मोमेंट होता है ग्रेटर देन जीरो वो तो होंगे polar molecule, that is polar molecule, और जिनका डायपोल मोमेंट होगा less than zero, sorry equal to zero, equal to zero, उनको बोलेंगे नॉन पोलर मॉलिक्यूल। तो इसके अकॉर्डिंगली वो पोलैरिटी को बताना स्टार्ट किया, अभी कौन पोलर है कौन नॉन पोलर है। जैसे CO2 का, CO2 की स्ट्रक्चर ऐसे होती है जिसकी वजह से इसका डायपोल मोमेंट क्या हो जाता है, जीरो। BeCl2 की स्ट्रक्चर भी लीनियर होती है, इसका डायपोल मोमेंट भी क्या हो जाता है, जीरो। तो दोनों का डायपोल मोमेंट जीरो है, इस वजह से उन्होंने इसको क्या बोला कि these are non polar molecule. हालाँकि डायपोल मोमेंट पे बहुत सारी डिस्कशन होगी हमारी अभी कि डायपोल मोमेंट निकालते कैसे हैं, डायपोल मोमेंट के बेस पे ज्योमेट्री को कैसे एक्सप्लेन करेंगे हम। तो आपके पास ये था हमारे पास क्या, मैंने सिर्फ इतना बताया फिलहाल, पोलर क्या है, नॉन पोलर क्या है। पोलर आप कैसे बोलेंगे आज के बाद, वैसे देखो बोल सकते हो कंबाइनिंग एलिमेंट के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है पोलर, कंबाइनिंग एलिमेंट के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, दैट इज नॉन पोलर बोल सकते हो। बट एग्जैक्टली आप कैसे बताएँगे उसको on the basis of dipole moment. आप बोलेंगे सर जिनका डायपोल मोमेंट ग्रेटर देन जीरो है these are polar molecules, and जिनका डायपोल मोमेंट जीरो है these are non polar molecules. तो आप इसके अकॉर्डिंगली एक्सप्लेन करना है डायपोल मोमेंट के अकॉर्डिंगली। ठीक है बेटा, क्लियर है बच्चे यहां तक पॉइंट, कोई दिक्कत नहीं है? हाँ जी गाइस, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं इसमें?
No sir.
Okay okay. फिर इसके बाद हमारे पास अब डायपोल मोमेंट को एक्सप्लेन करूंगा मैं, बहुत डिटेल में बताने वाला हूं डायपोल मोमेंट के बारे में। फिलहाल बीच में बता रहा हूं आपको कि यहाँ पे कोवेलेंट मॉलिक्यूल क्या होता है। I hope सभी को पता है कोवेलेंट बॉन्ड या कोवेलेंट मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कैसे होता है। ये होता कब है? जब दो एटम के बीच में म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है। और वो म्यूचुअल शेयरिंग क्यों होती है? सो that कि वो स्टेबल हो पाए, अपना ड्यूप्लेट या ऑक्टेट पूरा कर लें। तो ये बनता है covalent bond by mutual sharing of electron, by mutual sharing of electron particles, electron particles between two atoms, two atom, so as to complete, so as to complete octet or duplet, so as to complete octet या duplet. Generally octet, but कुछ मॉलिक्यूल ड्यूप्लेट कंप्लीट करके भी स्टेबल होते हैं। अब वैसे इसमें बहुत लंबी चौड़ी कोई बात नहीं है कोवेलेंट में। एक होता है प्योर कोवेलेंट, एक होता है पार्शियली कोवेलेंट, उसके बारे में बात करेंगे। जैसे हमने आयनिक की बात की, आयनिक में क्या था, एक तो बहुत ज्यादा हाईली आयनिक है, एक थोड़ा सा आयनिक कैरेक्टर कम है तो उसको हमने कोवेलेंट बोल दिया। वैसे ही कुछ बहुत ज्यादा hundred percent covalent character show करेंगे, कुछ बहुत कम करेंगे तो उनको हम आयनिक की तरफ शिफ्ट कर देंगे। अब यहाँ पे एक पॉइंट नोट कर लेना बेटा, ये पूरी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में काम आएगा कोवेलेंट के रिगार्डिंग। कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर होता है weak van der Waals forces, weak van der Waals forces, weak van der Waals forces होते हैं बेटा इनके अंदर। और ये वीक वैंडरवॉल फोर्सेस का एक कैरेक्टर है, जैसे जैसे मोलर मास बढ़ेगा, जैसे जैसे बेटा मोलर मास इंक्रीज होगा, तो ये फोर्सेस जो वीक वैंडरवॉल फोर्सेस हैं, वीक वैंडरवॉल फोर्सेस है, शॉर्ट में लिख रहा हूं इसको, वीक वैंडरवॉल फोर्सेस हैं, ये आपके स्ट्रोंगर होते जाएंगे। Greater is the molar mass, जितना मोलर मास आप ज्यादा करोगे उतने ही आपके weak van der Waals forces of attraction क्या होते जाएंगे, स्ट्रोंगर, और उसके अकॉर्डिंगली उनका बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होने लग जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट भी आपका इंक्रीज होगा। ये पॉइंट कोवलेंट के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे मोलर मास बढ़ेगा गाइस, वैसे वैसे हमारे पास क्या होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं जनरल से एग्जांपल ले रहा हूं, वैसे ही मीथेन है, इथेन है, प्रोपेन है, ब्यूटेन है, इनकी बात करें तो सभी के सभी कैसे हैं, all are covalent in nature. ये भी बेटा कोवलेंट है, ये भी प्योर कोवलेंट है, ये भी प्योर कोवलेंट है, ये भी प्योर कोवलेंट है, ठीक है, सभी कोवलेंट कैरेक्टर शो कर रहे हैं। बट सबसे ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर किसमें होगा, सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा किसका होगा, sorry not covalent, molar mass जैसे जैसे बढ़ेगा उनके अंदर वीक वैंडरवॉल फोर्सेस स्ट्रोंग होने स्टार्ट हो जाएंगे, तो उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है बेटा, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। ये हम इनऑर्गेनिक में और ऑर्गेनिक में, खासकर अल्कोहल में, फिनोल में, ईथर में, एल्डिहाइड कीटोन्स में बहुत जगह ये चीज यूज करेंगे कि भाई जैसे जैसे मोलर मास बढ़ता जा रहा है, वीक वैंडरवॉल फोर्सेस स्ट्रोंग हो रहे हैं, तो इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है बेटा, क्लियर है पॉइंट बेटा, कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है बच्चे?
नो सर। हाँ जी सर।
और जो, और बेटा जो कोवेलेंट मॉलिक्यूल होते हैं, जो कोवेलेंट मॉलिक्यूल होते हैं बेटा, जो कोवेलेंट मॉलिक्यूल होते हैं ये बेस्ड हैं ऑक्टेट रूल के बेसिस पे। These are based on upon octet rule. Octet rule के ऊपर ही हमारे कोवेलेंट मॉलिक्यूल बेस्ड है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है छोटा सा, उसको बोलते हैं क्या, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कोऑर्डिनेट बॉन्ड या फिर उसी को बोल देते हैं बेटा हम dative bond. Dative bond, dative bond. Covalent के बारे में कुछ पॉइंट्स और हैं, वो मैं आपको पीरियोडिक में बताऊंगा। जब पीरियोडिक में एक्सप्लेन करूंगा वहां पे बताऊंगा आपको कि जब कंबाइनिंग जो एलिमेंट है उनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है वो कम है ज्यादा है, कब ज्यादा कोवलेंट हो गए कब कम होंगे, वो भी बताऊंगा आपको।
कोऑर्डिनेट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड एक ही बात है बेटा। पहली बात, ये एक कोवलेंट बॉन्ड का टाइप है। This is a type of covalent bond, this is a type of covalent bond. ये एक कोवलेंट बॉन्ड का टाइप है कोऑर्डिनेट या डेटिव बॉन्ड बेटा। जैसे मैंने एग्जांपल लिया बच्चे एच एफ, एच एफ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एच एफ में क्या होता है बेटा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, ऐसे कुछ 1 2 3 4 5 6 ऐसे शेयरिंग होती है इलेक्ट्रॉन की, लाइक that हमारे पास एच एफ बन जाता है। लेकिन जो ये शेयर्ड पेयर, ये जो ये हमारे पास है जिनको मैं रेड से शो कर रहा हूं, ये, ये बोलते हैं बेटा इनको शेयर्ड पेयर, शेयर्ड पेयर बोलते हैं बच्चे इनको। ये वाले ये फ्लोरीन की तरफ थोड़े से ज्यादा अट्रैक्टेड होते हैं, फ्लोरीन की तरफ ये थोड़े से ज्यादा अट्रैक्टेड होते हैं, और फ्लोरीन की इसी टेंडेंसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और इस टाइप के बॉन्ड को बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड, कि जहां पे शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ ज्यादा अट्रैक्टेड हों, उसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड। बट इसकी एक डेफिनेशन और है जो बहुत वाइडली यूज होती है, ज्यादा यूज उसी को किया जाता है। पहला पॉइंट मैंने बता दिया, this is a type of covalent bond, ठीक है, बिल्कुल देख रहे हैं हम कोवलेंट बॉन्ड का एक ही तरह ही है। लेकिन जो शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन है वो ज्यादा किसकी तरफ अट्रैक्ट है बच्चे, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ, तो इसलिए इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड। लेकिन जो इसकी स्टेटमेंट ज्यादा यूज होती है वो क्या है कि बॉन्ड फॉर्म्ड, बॉन्ड फॉर्म्ड, जो सेकंड इसकी डेफिनेशन जो ज्यादा यूज होती है, bond formed, bond formed between, किस किस के बीच में, between electron rich, between electron rich and electron deficient species, electron deficient species, species, इनके बीच में जो बॉन्ड बनता बेटा, एक इलेक्ट्रॉन रिच होनी चाहिए और एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इनके बीच में जो बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है that is called coordinate bond या डेटिव बॉन्ड। कैसे? जैसे आपके पास है बच्चे अमोनिया NH3, NH3, ये आपके पास है अमोनिया मॉलिक्यूल। यहाँ पे आप देखेंगे गाइस, यहाँ पे लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, these are the lone pair electrons. अब ये अपना लोन पेयर डोनेट कर सकता है easily B F three, boron trifluoride, boron trifluoride, इसको कैसे, ये अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इसको इजीली डोनेट कर सकता है। और ये जैसे एरो दिखाया है, ये एरो किसको शो करेगा, this will show coordinate bond या डेटिव बॉन्ड, ये शो करेगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड, बॉन्ड और डेटिव बॉन्ड को। तो एक इलेक्ट्रॉन रिच है ये वाला, this is called electron rich. ये आपके पास एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है बेटा, this is your electron rich. ये क्या इलेक्ट्रॉन की कमी है, ऑक्टेट पूरा नहीं है, तो this is your electron deficient, deficient. तो इनके बीच में जो बॉन्ड बनेगा दैट इज योर कोऑर्डिनेट या डेटिव बॉन्ड। क्लियर है बेटा पॉइंट क्या होता है कोऑर्डिनेट या dative bond? Is that okay guys? बच्चों क्लियर है पॉइंट?
Yes sir.
ओके। अच्छा एक चीज और आप पढ़ोगे जब आप जाएँगे किसमें, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में, आपने देखा होगा ये वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं ऐसे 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 हम क्या लेंगे, एक दो तीन चार पांच, ये वैकेंट डी ऑर्बिटल लेंगे। यहां पे लेंगे लिगेंड्स, लिगेंड्स के पास क्या होंगे, लोन पेयर लाइक दैट। तो ये अपने लोन पेयर इसके वैकेंट डी ऑर्बिटल को, जो डी ऑर्बिटल्स हमारे वैकेंट है उनको ये लिगेंड्स अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे और यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बनाएंगे, कौन सा बॉन्ड बनता है बेटा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बनता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड।
Coordinate.
और इस टाइप से हमारे पास जो कंपाउंड बनते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, coordination compounds. Coordination compounds, these are coordination compounds. बेटा अगर बीच में कहीं समझ ना आए ना, कोई पॉइंट लगे लैक कर रहा है, तो बेटा उसी टाइम थोड़ा रोक के पूछ लिया करो कि सर ये वाला पॉइंट दोबारा एक्सप्लेन कर दो, मैं तुम्हें बेसिक से बेसिक चीज बताने की ट्राई कर रहा हूँ। क्यों हो सकता है किसी का केमिस्ट्री में बहुत ज्यादा गैप हो जाता है। कई कई बच्चे ऐसे आते हैं वो कहते हैं सर हमारा पाँच पाँच छः छः साल से गैप है केमिस्ट्री में, बहुत वीक है, ऑलमोस्ट जीरो मान के चलिए हमारी केमिस्ट्री। तो मैं उनको बेसिक से बेसिक पॉइंट बताने की ट्राई करता हूँ ताकि उनको कोई पॉइंट लैक ना कर जाए, कि ऐसा ना लगे कि इसकी वजह से कोई टॉपिक सोल्व ना हो तुमसे आगे। ठीक है ना बेटा? तो हमने क्या क्या पढ़ा आज? पहला पढ़ा पॉइंट हमने क्या, आयनिक बॉन्ड। सेकंड पॉइंट हमने क्या पढ़ा बेटा कि आयनिक बॉन्ड स्टेबल होने की क्या क्या कंडीशंस होती है वो हमने एक्सप्लेन किए, क्वेश्चन किए। थर्ड हमने पढ़ा कि आयनिक कंपाउंड की सोल्यूबिलिटी के लिए क्या कंडीशन है। फोर्थ पॉइंट जनरल, सिर्फ इंट्रोडक्शन, पूरा नहीं, डायपोल मोमेंट के बारे में कि डायपोल मोमेंट अगर ग्रेटर देन जीरो है that is a polar molecule, और डायपोल मोमेंट लेस देन जीरो है, सॉरी इक्वल टू जीरो है, that is a pure non polar molecules. ठीक है, फिर हमने पढ़ा अबाउट कोवेलेंट बॉन्ड। जो कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में ज्यादा पॉइंट आता है वो आता है अबाउट दिस पॉइंट, ये मैंने अभी बता दिया आपको, ये अगेन एंड अगेन यूज होगा। Molar mass proportional to weak van der Waals forces, proportional to boiling point. उसके बाद हमने पढ़ा बेटा कोऑर्डिनेट बॉन्ड और डेटिव बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड और डेटिव बॉन्ड। क्लियर है बेटा पॉइंट यहां तक, कोई दिक्कत नहीं किसी को?
हाँ जी गाइस, कोई प्रॉब्लम तो नहीं बेटा?
No sir.
No sir.
तो बेटा आज इसको हम यहीं तक करेंगे कुछ टाइम के लिए, जब तक आपका 10-15 बच्चों का बैच नहीं होता, थोड़ा सा सिलेबस में स्लो रखूंगा, उसके बाद हम थोड़ा सा फास्ट कर देंगे बेटा। ठीक है गाइस?
Okay sir.
तो इसको यहाँ से तक अच्छे से पढ़ना है, प्रॉपरली इसको रीड करना आप लोगों ने, और ट्राई करना कॉपी में अपने एक नोट्स बना लें। मैं इनकी जो मैंने पढ़ाया है इसके एक फोटो क्लिक करके आपको या पीडीएफ बना के भी आपको सेंड कर दूंगा ग्रुप में, मैं, ताकि आपको नोट्स वगैरह बनाने में, अ, इजी रहे काफी। ठीक है बेटा? Is that okay?
Okay sir.
और बच्चे जिस दिन क्लास अटेंड किसी ने नहीं करनी हो बाई चांस, तो काइंडली मुझे कन्वे जरूर करें कि सर आज मैं क्लास अटेंड नहीं कर रही हूँ या कर रहा हूँ, बता दें मुझे पहले, सो that कि उसके अकॉर्डिंगली फिर मैं प्लान करूँ अपना। वैसे क्योंकि अभी हम बैच में बच्चे कम हैं तो पता लगे आप सोचो कि चलो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, दूसरा बच्चा बस सोचे मुझे भी बताने की जरूरत नहीं, पता लगे मैं अकेला ही बैठा हूँ यहाँ पे ग्रुप में। ठीक है ना बेटा? ओके बच्चे,
Okay sir.
Okay sir.
चलो ओके गाइस, टेक केयर। तो अच्छे से समझ में आया होगा, आई होप ये टॉपिक अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा प्रॉपरली। अब क-, कल का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो हम डिस्कस करेंगे अबाउट डायपोल मोमेंट के बारे में, और एक हम डिस्कस करने वाले हैं फॉर्मल चार्ज।
Yes sir.
ये दो टॉपिक डिटेल में डिस्कस करेंगे, डायपोल मोमेंट उस पर क्वेश्चन बनते हैं कई बार, और फॉर्मल चार्ज। ठीक है बच्चों?
Okay sir.
Okay guys, take care, good night.
Okay sir, thank you sir.
Okay, welcome welcome.